हेलो दोस्तों, welcome to Shashank Vishwakarma academy. और इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे कि फोर्थ सेमेस्टर जो है और इस पे कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं हमारे और प्लस क्या सिलेबस है, ठीक है, कौन-कौन से हमारे उसके अंदर चैप्टर दिए गए हैं, ठीक है। तो देखिए इस पे हम लोग दो पेपर को देखेंगे, पेपर फर्स्ट एंड सेकंड, ठीक। तो देखिए पेपर फर्स्ट का जो नाम है वो देख लेते हैं पहले तो, क्योंकि इस बार अभी तो कुछ लोगों को नाम भी नहीं याद होंगे कि कौन सा, वैसे तो ये पता है कि हाँ चार बुक्स हैं, बट कौन कौन सी बुक्स हैं ये नहीं पता है, ठीक है। तो जैसे हम लोग का फर्स्ट सेमेस्टर में था कि तीन हमारे कंपलसरी थे सब्जेक्ट, एक हमारा ऑप्शनल था। तो तीन कंपलसरी में से दो का हम लोग देखेंगे। तो पहला सब्जेक्ट का जो नाम है वो है भारत में शिक्षा प्रणाली का विकास एवं इसकी चुनौतियां, ठीक है, ये हमारा पहला सब्जेक्ट हो गया। और सेकंड सब्जेक्ट जो हमारा है वो है भारत में शिक्षा के वर्तमान मुद्दे, ठीक है। तो कौन-कौन से मुद्दे हैं इनको इस सिलेबस में हम लोग अभी देखेंगे, क्योंकि अभी स्टार्ट करेंगे क्लासेस भी जल्दी से स्टार्ट हो जाएंगी ये, ठीक है। तो देखिए अब हम लोग देखेंगे सिलेबस जो पहली बुक है उसका। देखिए सबसे पहले इस पे दिया गया भारत में शिक्षा, मतलब कि एजुकेशन इन इंडिया। चैप्टर हैं, चैप्टर वाइज इस पे दिया गया है। बुक्स अगर आप लोग देखेंगे तो उस पर हम लोग का यूनिट वाइज है, इस पे चैप्टर वाइज है, जिससे कि ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है Easy Notes में पढ़ने में, ठीक है। अब देखिए सेकंड में दिया गया वैदिक काल, थर्ड में दिया गया है बुद्धिस्ट काल या बौद्ध काल मान सकते हैं, ठीक है। और फिर इसके बाद दिया गया मध्यकाल, फोर्थ जो हमारा चैप्टर है इस पे। और फिर इसके बाद दिया गया है मैकाले के विवरण पत्र एवं बेंटिक का संकल्प, ठीक है, 1835। काफी इंपॉर्टेंट रहेगा ये वाला, तो ये जो हमारा टॉपिक है फिफ्थ नंबर का। और फिर इसके बाद दिया गया है एडम रिपोर्ट और एवं से इसकी सिफारिशें, ठीक है। फिर दिया गया है सेवन, सात नंबर पे सेवन चैप्टर जो है वो है वुड का घोषणा पत्र 1854, ठीक है। और फिर इसके बाद है भारतीय शिक्षा आयोग, हंटर आयोग 1882, Indian education commission Hunter commission 1882। फिर इसके बाद दिया गया है नाइन्थ में लॉर्ड कर्जन की शिक्षा नीति, Lord Curzon Curzon's education policy. फिर है सैंडलर आयोग 1917। फिर है वर्धा शिक्षा योजना, जो कि जिसको बोला बुनियादी शिक्षा 1937। और फिर ट्वेल्थ नंबर पे है साजन रिपोर्ट 1944, ठीक है। तो ये हमारा ट्वेल्थ चैप्टर हो गया। फिर इसके बाद है विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग, डॉक्टर राधाकृष्ण आयोग 1948 से लेकर 9 तक की। The university education commission से डॉक्टर राधाकृष्णन कमीशन से 1948 से 49। फिर इसके बाद दिया गया है माध्यमिक शिक्षा आयोग मुदालियर आयोग 1952 से लेके 53, the secondary education commission Mudaliar commission 1952 से लेके 53 तक की, ठीक है। फिर इसके बाद दिया गया है शिक्षा आयोग अथवा कोठारी आयोग 1966 से लेके सॉरी 1964 से लेके 66, एजुकेशन कमीशन और कोठारी कमीशन। फिर दिया गया है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 तथा कार्यवाही हेतु कार्यक्रम से 1992। फिर दिया गया इस पे इंग्लिश में हो जाएगा national policy of on education 1986 and programme of action 1992। फिर दिया गया है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे काफ़ी सारे टॉपिक आप लोग वैसे जान चुके हैं और इससे रिलेटेड जितनी भी बातें हैं ज़्यादातर लोगों को पता है, बट ये सिलेबस का हमारा एक पार्ट है तो इसको हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। अब एक बार फिर से अब देखिए पूरा पूरा आप देखेंगे तो जितने भी हमारा शिक्षा से रिलेटेड आ, आ, काम हुआ है, कार्य हुआ है, वो पूरा इस पे आप लोगों को मिल जाएगा। जो हम लोग बीच बीच में एक एक दो दो मतलब कि एक तरीके से टॉपिक मिलते हैं तो छोटे छोटे टॉपिक, तो यहाँ इस पे हम लोग अच्छे से इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा पहला जो सब्जेक्ट है वो ख़त्म हुआ। अब हम लोग सेकेंड सब्जेक्ट देखेंगे जो कि है भारत में शिक्षा के वर्तमान मुद्दे, पेपर सेकंड, ठीक है। आप देखिए इस पे देखते हैं कौन कौन से जो वर्तमान मुद्दे हैं। अभी तो हम लोग ये क्या है चैप्टर देख रहे हैं, ठीक है। तो देखिए पहला जो चैप्टर इस पे दिया गया है भारत में प्राथमिक शिक्षा का आधार, शैक्षिक संरचना, लक्ष्य एवं उद्देश्य, ठीक है। इंग्लिश में हो जाएगा foundation of primary education in India, educational structure, aims and objects. Next दिया गया है भारत में माध्यमिक शिक्षा, शैक्षिक संरचना, लक्ष्य एवं उद्देश्य, इस पे दिया गया सेकेंडरी एजुकेशन हो जाएगा। आप देखिए इस पे अलग अलग करके दिया गया है तीनों तीनों जो हमारे पार्ट्स होते हैं। पहला क्या है प्राथमिक शिक्षा का आधार, फिर है माध्यमिक शिक्षा का, फिर है उच्च शिक्षा का, ठीक है। तो तुम्हारा फर्स्ट सेकंड थर्ड जो चैप्टर दिया गया है पूरा इसी से रिलेटेड है कि इसमें कैसी शैक्षिक संरचना होनी चाहिए, लक्ष्य कैसा होना चाहिए और इनका उद्देश्य क्या होना चाहिए, ठीक। फिर इसके बाद हम लोग फोर्थ चैप्टर देखेंगे, इस पे दिया गया है प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा से संबंधित जो समवर्ती मुद्दे हैं उसको डिस्कस करेंगे। तो concurrent issues related to primary, secondary and higher education. फिर नेक्स्ट दिया गया है इस पे फिफ्थ में भारत में अध्यापक शिक्षा से संबंधित समवर्ती जो मुद्दे हैं वो।
और concurrent issues related to teacher education in India. फिर सिक्स में दिया गया भारत में दूरस्थ शिक्षा एवं मुक्त शिक्षा से संबंधित नवीन मुद्दे, concurrent issues related to distance education and open education in India. फिर इसके बाद दिया गया भारत में व्यावसायिक एवं तकनीकी शिक्षा से संबंधित समवर्ती मुद्दे दिए गए हैं इस पे। फिर है राष्ट्रीय एवं राज्य जो संस्थाएं हैं वो N C E R T, N C E R T, ठीक है, एन सी ई टी, फिर नेक है, फिर N U P E A, फिर N C E R T एवं डाइट, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इस पे दी गई हैं। क्या क्या, सॉरी एस से हो जाएगा, यहाँ पे एन लिखा हुआ है हिंदी में तो एस कर लीजिएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। एन सी आर टी है, एस सी ई टी है, फिर एन डबल ए सी है, फिर U N U P E A है, फिर S C E R T है एंड डाइट हो जाएगा, ठीक। तो ये जितने भी चीज़ें हैं इसके फुल फॉर्म है पूरी, अभी हम लोग एक एक तरीके से इसको डिस्कस करें, क्योंकि इस बार पेपर शायद ऑब्जेक्टिव होगा, बट अभी क्लियर देखिए, क्लियर क्या अब इस पे वैसे हम लोग अभी पूरा सब्जेक्टिव ही देखेंगे, बाद में ऑब्जेक्टिव भी देखेंगे साथ में, साथ साथ करते रहेंगे ऑब्जेक्टिव भी, जिससे कि जिससे भी एग्जाम होगा उस पर देख लेंगे। फिर इसमें दिया गया है प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिक, ठीक है, सार्वभौमिकरण है दिया गया है। फिर नेक्स्ट जो है वो है माध्यमिक शिक्षा का व्यावसायिकरण, और फिर इलेवेंथ में दिया गया शिक्षा का निजीकरण एवं वाणिज्यीकरण, ठीक है। और फिर इसके बाद दिया गया है ट्वेल्थ में परीक्षा सुधार एवं शैक्षिक स्तर में गिरावट, examination reforms and deteriorations in educational standards. फिर दिया गया है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 एवं संशोधन जो हुआ था 1992 एवं 2020, ठीक है। तो कुछ टॉपिक्स हमारे सेम रहेंगे, एक के दो के टॉपिक आपको मिल जाएंगे सेम, और तो इस पर ज़्यादा हेडेक लेने की ज़रूरत नहीं कि चार इस बार हैं और कैसे होगा, वो सब कंप्लीट हो जाएगा। बट ये है कि थोड़ा थोड़ा आप लोग अभी से स्टार्ट कर दें, क्योंकि मई स्टार्ट हो गया है और जून के लास्ट में या जुलाई में आपके एग्जाम हो जाएंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट दिया गया 14 में डेलर्स रिपोर्ट, और फिर 15 में दिया गया भारत का शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009, और लास्ट जो है इसका वो है राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, ठीक है, R M S A, short में देख लीजिएगा क्योंकि आ सकता है इसका एम सी क्यू में भी। तो ये हमारा बुक फर्स्ट मतलब कि सब्जेक्ट फर्स्ट और सब्जेक्ट सेकंड का जो सिलेबस है वो है, ठीक है। तो देखिए अभी तो जल्दी ही कोशिश करेंगे कि स्टार्ट कर दें, क्योंकि काफ़ी सिलेबस है इस बार और टाइम भी लगेगा कंप्लीट करने में, तो जल्द से जल्द हम लोग इसको स्टार्ट करके और आगे की पढ़ाई स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और दो जो बुक्स हैं उसको भी जल्दी हम लोग इसको आपको सिलेबस प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।